स्वागत है आपका आज के नए video में, Harshita boutique Channel में आपका स्वागत है। तो आज के video में हम देखने वाले हैं एक प्रिंसेस कट ब्लाउज का कटिंग, वो भी डायरेक्ट कपड़े के ऊपर। जी हाँ, जिसमें हम आगे का और पीछे का दोनों पार्ट डायरेक्ट कपड़े के ऊपर कटिंग करेंगे, जिसमें हम आगे का पार्ट अपर चेस्ट और Full Chest के हिसाब से किस तरीके से होता है वो देखेंगे। तो उससे पहले बता दूं कि अभी तक आपने हमारा दूसरा Channel Tailoring Gyan को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी आप यूट्यूब पर सर्च करें Tailoring Gyan, तो आपको चैनल मिल जाएगा, तो उसे भी सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। यहाँ पर सबसे पहले हम इसका मेज़रमेंट समझ लेते हैं। इसका जो इसका जो मेज़रमेंट है वो आपको डिस्प्ले ऊपर दिख रहा होगा। लेंथ 14 इंच है, चेस्ट 32 इंच है, कमर है 28 इंच, शोल्डर 14 इंच है, आर्म होल 15 इंच है, फ्रंट नेक 7 है, बैक नेक 10 इंच, टक्स पॉइंट 10 इंच और Full Chest वो 33 इंच है। जी हाँ, तो हमें इसी मेज़रमेंट से कटिंग करना है और एक एक बॉडी मेज़रमेंट पर आधारित कटिंग है। इसका जो मेज़रमेंट है वो यहाँ पर आपको साइड में डिस्प्ले पर ऑलवेज दिख दिखता रहेगा ताकि आप अच्छे से समझ सको। तो अभी सबसे पहले हमें एक यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर देनी है और ये वाली लाइन ड्रॉ हो जाने के बाद हमें अभी लेंथ देखनी है। यहाँ से इसकी लेंथ देखेंगे तो जो हमारी लेंथ है वो है 14 इंच। ये देखिए इस तरीके से, तो हम यहाँ पे साढ़े चौदह इंच रखेंगे और यहाँ पे एक मार्किंग करेंगे और जो दूसरा मार्किंग हम करेंगे वो करीबन साढ़े पाँच इंच पर करेंगे। तो ये दोनों लाइनों को हमें स्ट्रेट मिला लेनी है। और ये हमारी लाइन मिल जाने के बाद अभी हमें देखनी है इसकी चेस्ट। इसकी अपर चेस्ट वो 32 इंच है और यहाँ पे हमारा जो पीछे का गला है वो 10 इंच डीप है, तो हमें यहाँ पे कुछ भी लूजिंग देने की ज़रूरत नहीं होती। अगर यहाँ पे हमारे पीछे 4 या 6 बंद गला होता तो हमें लूजिंग देने की ज़रूरत होती है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे चेस्ट में किस तरीके से लूजिंग देते हैं वो वाला वीडियो देख लीजिए, जिसमें मैंने 4 से लेकर बारह इंच का डीप गले में बताया हुआ, वो भी सारे साइज़ के हिसाब से अवेलेबल है। 32 इंच इसकी चेस्ट है, उसको 4 के साथ डिवाइड करेंगे तो ये हमारे करीबन आएगा 8 इंच। तो देखिए यहाँ पे 8 इंच और यहाँ पे एक मार्किंग कर देंगे इस तरीके से। और उसके बाद देखेंगे कमर, कमर है यहाँ पे 28 इंच, उसका 4 डिवाइड होता है हमारा 7 इंच। कमर में भी हम कुछ भी लूजिंग नहीं देते हैं, तो यहाँ पे एक मार्किंग हम 7 इंच पर लगा देंगे और उसके बाद यहाँ पे एक टक्स आएगा। तो टक्स के लिए हम करीबन यहाँ पे पौन इंच से लेके 1 इंच एक्स्ट्रा मार्किंग कर देंगे ये वाला इस तरीके से। अब ये दोनों लाइनों को हमें स्ट्रेट मिला लेना है और ये स्ट्रेट लाइन मिल जाने के बाद अभी हमें देखना है शोल्डर। शोल्डर है यहाँ पे 14 इंच, 14 का आधा होता है हमारा 7 इंच, लेकिन यहाँ पे पीछे का गला हमारा 10 इंच है। तो जैसे जैसे हमारा गला खुलता है वैसे हम शोल्डर भी कम करते जाते हैं। तो यहाँ पर हम 4 इंच माइनस कर देंगे तो हमारा 10 बचेगा, 10 का आधा होता है हमारा 5 इंच। तो एक मार्किंग हम 5 इंच पर कर देंगे। शोल्डर कटिंग किस तरीके से होता है, 4 इंच से लेकर 12 इंच का का गला तक का, तो उसके लिए भी हमारा ऑलरेडी वीडियो बन चुका है, वो भी आप चैनल पर विजिट करके देख लेना ये वाला वीडियो, वो भी हर साइज़ के हिसाब से अवेलेबल है। और यहाँ पे हम करीबन सवा दो इंच पर एक और मार्किंग करेंगे, पाव इंच यहाँ पर अंदर की तरफ एक मार्किंग करेंगे। फिर गले का मार्किंग करना है तो गला 10 इंच है तो हमें यहाँ पे साढ़े दस इंच पर एक मार्किंग करना है, क्योंकि यहाँ सिलाई में दब जाने के बाद ये 10 इंच हो जाएगा। तो जैसे मैं कुछ लाइनें मिला लेता हूँ वैसे आपको भी मिला लेनी है।
यहाँ पे गले की ब्रॉडनेस आप अपने कस्टमर के हिसाब से दे सकते हो। अभी ये इतना मार्किंग हो जाने के बाद अभी हम इसका आर्म होल का मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे हमें स्ट्रेट ना रखते हुए इसको हमें हल्का सा इस तरीके से क्रॉस में एक स्ट्रेट मार्किंग करना है और ये वाला मार्किंग हो जाने के बाद यहाँ पर भी हमें इसकी शेप देनी है। और ये हमारी शेप देने के बाद अभी नापना है इसका हमें आर्म होल। तो इसका जो हमारा आर्म होल है वो है करीबन पंद्रह इंच। तो पंद्रह का हमारा आधा आधा होता है साढ़े सात इंच, क्योंकि आगे का और पीछे का पार्ट। तो साढ़े सात इंच हम किस तरीके से तरीके से नापेंगे, देखिए यहाँ पे जो शोल्डर में दबाएंगे उतना हमें छोड़ देना है और उसके बाद यहाँ से हमें नापेंगे तो ये हमारा करीबन यहाँ पहुँचते पहुँचते साढ़े सात इंच होना चाहिए। तो यहाँ पे ये हमारा सही है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा आर्म होल वाला वीडियो देख लेना। अभी देखिए यहाँ पे एक हमारा टक्स आएगा जो ये साइज़ के हिसाब से साढ़े चार इंच ऊपर की तरफ आएगा और ये टक्स का मार्किंग जो हमने यहाँ पे छोड़ा था वो तो अभी ये हमारा सही है। तो अभी हम इसे कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको कटिंग करके दिखा देता हूँ। कटिंग करने के टाइम एक बात खास ध्यान रखें कि हमें इतना एक्स्ट्रा रख देना है और अभी यहाँ यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें साथ में कटिंग कर देना है। और ये हमारा कटिंग हो जाने के बाद एक कट हम यहाँ पे लगाएंगे और दूसरा कट हम यहाँ पे लगाएंगे। तो ये पीछे का पार्ट हमारा अभी हो गया। अभी हम इसका आगे का पार्ट कटिंग करना है जो हम यहाँ से करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने ये वाला मार्किंग और ये वाला मार्किंग मिला लिया, शायद वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसके लिए इस तरीके से यहाँ से हमने इसका पीछे वाला पार्ट निकाला हुआ है। अभी देखिए ये पीछे वाला पार्ट लेंगे और पीछे वाले पार्ट को यहाँ पर इस तरीके से ऐसे स्ट्रेट रखेंगे और फिर यहाँ पे इस तरीके से कर देंगे और यहाँ पे हल्का सा नीचे करके इसका एक इंच यहाँ पर गैप होना चाहिए और इस तरीके से एक इंच ऊपर की तरफ करेंगे और यहाँ से लेकर यहाँ तक एक मार्किंग कर देंगे। और ये वाला मार्किंग हो जाने के बाद इसे हम हटा देंगे और अभी हम इसका आगे का गला देखेंगे। तो इसका जो हमारा आगे का गला है वो सात इंच है। तो देखिए यहाँ से हम इसका आगे का गला देखेंगे, पीछे की तरफ यहाँ पर भी हम आधा इंच पर एक एक्स्ट्रा मार्किंग करेंगे और यहाँ पे टक्स पॉइंट देखना है, टक्स पॉइंट दस है तो एक मार्किंग हम यहाँ पे साढ़े दस इंच पर कर देंगे। तो यहाँ पर आप ज़्यादा कंफ्यूज ना हो इसके लिए मैं कुछ लाइनें मिला लेता हूँ, वैसे आपको भी मिला लेनी है। इस तरीके से लाइन मिल जाने के बाद अभी यहाँ पर जहाँ पर हमारी फुल चेस्ट आई थी वहाँ पर हम करीबन साढ़े तीन इंच पर एक मार्किंग करेंगे। ये हमारा किस तरीके से होता है, जो हमारी चेस्ट होती है उसका अपर चेस्ट का दसवां हिस्सा होता है, 32 है तो यहाँ पे हमारे यहाँ सवा तीन इंच आता है, लेकिन हम यहाँ पे राउंड फिगर साढ़े तीन इंच कर देंगे ताकि हमें मार्जिन देने में पता चले। तो यहाँ पे हम साढ़े तीन इंच मार्किंग करेंगे और यहाँ पर जितना किया उससे यहाँ पर आधा इंच कम पर एक मार्किंग करेंगे। अभी यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ये वाली लाइन ड्रॉ हो जाने के बाद अभी हम यहाँ पे प्रिंसेस कट का शेप देंगे।
हमारी प्रिंसेस कट का शेप देने के बाद अभी देखिए यहाँ पे एक हमारा टक्स आएगा, तो टक्स हम सिलाई करेंगे तभी हमें यहाँ पे टक्स लगा देना है। अभी देखिए यहाँ पे सिलाई के लिए एक्स्ट्रा और यहाँ पे सिलाई के लिए एक्स्ट्रा और यहाँ पे सिलाई के लिए एक्स्ट्रा और बाद में हमें इसका कटिंग कर देना है। और इतना हमारा मार्किंग हो जाने के बाद आर्म होल में शेप हम बाद में देंगे, वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। और यहाँ पे एक कट लगा देना है इस तरीके से। अभी देखिए ये वाला कट लग जाने के बाद अभी हम इसका फ्रंट वाला साइड कटिंग करते हैं। अभी देखिए यहाँ से हमने इसका अभी देखिए यहाँ से हमने इसका ये वाला पार्ट निकाला है और यहाँ से हमने इसका बैक साइड वाला पार्ट निकाला हुआ है। तो ये इस तरीके से हमने निकाल दिया। अभी क्या करेंगे कि देखिए यहाँ पर इस तरीके से इसको ऐसे रखेंगे, यहाँ से हमारी अस्तीन निकलेगी, यहाँ से हमारी करीबन 10 से 11 इंच तक की अस्तीन निकल जाएगी ये कपड़े के हिसाब से। और ये देखिए इस तरीके से मार्किंग कर देने के बाद हमें इसको यहाँ से इस तरीके से रखने के बाद इसको यहाँ स्ट्रेट आना चाहिए और यहाँ देख लेना चाहिए कि हमारी एक इंच की जगह बचनी चाहिए। तो मैं आपको नॉलेज के लिए बता रहा हूँ कि ये इस तरीके से बचनी चाहिए, हमारी तो यहाँ बहुत ज़्यादा ही है। तो अभी देखिए यहाँ पे इस तरीके से करना है। अभी यहाँ से लेकर यहाँ तक एक मार्किंग कर देना है, लेकिन हमारे यहाँ कपड़ा ज़्यादा है, इसके लिए मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, आपको जितना कपड़ा बचे उतना बचा लेना है। और ये हमारी है वो यहाँ चेस्ट तक है। अभी ये इतना मार्किंग कर देने के बाद इसको हम यहाँ पर इस तरीके से बिछा देंगे। और ये बिछाने के बाद मैंने जैसे पहले इसको बिछाया था वैसे इसको भी वापस एक बार यहाँ पे एक इंच के इस तरीके से जगह हो जगह बचेगी और ये वाले स्ट्रेट मार्किंग हमारा यहाँ पे इस तरीके से हो जाएगी। ये देखिए, और यहाँ पर भी हमारा बरोबर आ जाएगा। अभी हमें यहाँ पर शेप देना है आर्म होल का। यहाँ पे हमारी चेस्ट है और ये इसका मार्जिन है, यहाँ पे कमर है और ये इसका मार्जिन है और यहाँ पे ये हमारी ख़त्म होती है। तो ये इस तरीके से मार्जिन है। अभी ये वाली लाइन को हमें मिला लेना है और ये वाली लाइन मिल जाने के बाद अभी हमें देखनी है इसकी कमर। तो इसकी जो हमारी कमर थी वो थी 28 इंच, उसका फोर डिवाइड होता है हमारा सात इंच। तो सबसे पहले हमें यहाँ से इसको देखना है, तो ये हमारा तीन इंच था, तो यहाँ पर आप सात इंच रखना है और यहाँ पे तीन इंच हमें माइनस कर देना है। अगर ऐसे नहीं जमता है तो कमर का हमारा फोर डिवाइड होता है, यहाँ कमर है 28 इंच, फोर डिवाइड होता है सेवन इंच। तो यहाँ से हमें नापना है, तो ये हमारा था वो तीन इंच, तो सेवन में से तीन जाता है तो ये हमारा कितना बचता है चार इंच। तो यहाँ पर इस तरीके से रखने के बाद हम चार इंच पर एक इस तरीके से मार्किंग कर देंगे। वो जो मैंने पहली ट्रिक बताई वो सबसे इजी है। अभी हम यहाँ पे Full Chest का मार्किंग करना है, तो इसकी जो हमारी Full Chest थी वो थी 33 इंच, लेकिन हमें यहाँ पर Full Chest 33 इंच, जितनी ज़्यादा Full Chest रहेगी उतना फुगान हमारा ज़्यादा आएगा। यहाँ पर 33 है तो उसमें हमें एक इंच का लूजिंग देना है, तो हमारा हो जाएगा 34 इंच। 34 को हमें 4 के साथ डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये हमारा आएगा करीबन साढ़े आठ इंच। तो देखिए यहाँ से हम इसको नापेंगे तो ये हमारा साढ़े तीन इंच आया था।
तो यहाँ से हम इसको साढ़े आठ इंच रखेंगे और फिर यहाँ से साढ़े तीन इंच हम इस तरीके से कर देंगे। यहाँ अभी ये हमारा इस तरीके से हो जाने के बाद अभी हमें इसको यहाँ पर इस तरीके से कर देना है और ये वाला कर देने के बाद एक मार्कर लेना है और और मार्कर की मदद से इसे यहाँ पे घुमा देना है। और ये हमारे घूम जाने के बाद अभी हमें इसको हटा देना है और ये हमारा हट जाने के बाद यहाँ से हमें इसको हल्का सा इस तरीके से एक क्रॉस में मार्किंग करना है। और फिर देखिए यहाँ पे जो हमारा मार्किंग दिख रहा है वहाँ से हमें इसको पहले मिला देता हूँ। ये देखिए हमारा कुछ इस तरीके से आएगा। देखिए यहाँ से हम इसको इसके साथ इस तरीके से ऐसे मिला देंगे। तो ये देखिए हमारी कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पे आपको डार्क करके दिखा देता हूँ। तो ये हमारा कुछ यहाँ पे इस तरीके से आएगा। अभी देखिए जितनी ज़्यादा Full Chest होएगी ये जो राउंड है वो भी उतना ज़्यादा इस तरीके से आएगा। ये बात आप खास ध्यान रखिएगा। तो ये तो हमारा हो गया अभी इस तरीके से, लेकिन अभी हम इसको कटिंग नहीं करना है। कटिंग करने से पहले हमें इसको एक दफ़ा नाप लेना है। तो देखिए यहाँ से हम इसको इस तरीके से करेंगे और यहाँ से हम इसको नापेंगे। तो ये हमारी आ रहा है तेरह में थोड़ा कम, साढ़े बारह इंच जितना आ रहा है, उस थोड़ा ज़्यादा आ रहा है। तो देखिए यहाँ से हम इसको वापस से एक बार नापेंगे तो ये भी हमारा साढ़े बारह और तेरह से कम, लेकिन ये हमारा थोड़ा ज़्यादा कम है तो ये हमारा नहीं चलेगा। तो उसके लिए हमें देखिए यहाँ से इस तरीके से एक मार्किंग करना है और कटिंग हमें इसको यहाँ से करना है। अभी कटिंग किस तरीके से मैं कटिंग करके भी आपको दिखाता हूँ, फिर सिलाई मशीन में एक सिलाई लगा कर भी आपको दिखा देता हूँ। तो हमें कटिंग किस तरीके से करना है, तो यहाँ पे सिलाई के लिए एक्स्ट्रा रखना है, बाकी का हमें यहाँ से साथ में ही कटिंग कर देना है। देखिए यहाँ पे हमने इसको कटिंग कर दिया। अभी सबसे पहले मैं एक सिलाई मशीन में आपको सिलाई लगा के पहले दिखा देता हूँ। यहाँ पे हम सिलाई लगा के आ गए। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने बड़ी वाली सिलाई लगा दी हुई है। अभी देखिए यहाँ पर हम इसको इस तरीके से रखेंगे तो ये हमारा यहाँ पे इस तरीके से स्ट्रेट बैठ जाएगा और यहाँ पर भी है और यहाँ पर जो जहाँ पर फूल बस होता है वहाँ पे इस तरीके से ऐसे बैठ जाएगा। अगर जितनी ज़्यादा रहेगी तो ये फुगान भी इतना ज़्यादा ही आएगा। लेकिन ये हमारा काम अभी ख़त्म नहीं हुआ है, जो हमारा मेन मेन काम है वो अभी हमें करना है। तो देखिए इसको हम यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे और उसके बाद इसको वापस से इस तरीके से इसके ऊपर इस तरीके से बिछा देंगे और अभी हमें इसको यहाँ से आर्म होल में इस तरीके से शेप देनी है। तो आप पहले मार्किंग करके भी दे सकते हो या फिर यहाँ से इस तरीके से डायरेक्ट भी दे सकते हो। तो यहाँ पे हमने इसको इस तरीके से शेप दे दी हुई है। अभी ये हमारा इतना हो जाने के बाद यहाँ पे हम एक कट लगा देंगे और फिर इसे हम खोलने के बाद जो हमारा मेन फैब्रिक है उसमें रखने के बाद इसे स्टिच कर देंगे। तो इसकी सिलाई का वीडियो भी हमारा ऑलरेडी बन चुका है, अगर वो नहीं देखा तो उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उसे भी आप देख लेना। उसके बाद हम करेंगे यहाँ से इसका आर्म होल का नाप लेके आस्तीन कटिंग। तो इसका आस्तीन कटिंग का वीडियो भी हमारा ऑलरेडी बन चुका है, अगर वो भी आपने नहीं आपने नहीं देखा तो उसकी भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उसे भी आप देख लेना। तो ये वीडियो को कैसा लगा नीचे में कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।